अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, आप सबका खैर मकदम है आपके अपने channel Chalk and Duster Academy पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। आज जो है हम बृज नारायण चकबस्त के बारे में कुछ अहम सवालात लेकर आए हैं जो हम आपके साथ जो है हल करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ज़ैल में से दो ज़ुमरे सही है, दो ज़ुमरे जो है सही है और दो गलत है। हमें क्या करना है, सही ज़ुमरों की निशानदेही करनी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं चार ज़ुमरे दिए गए हैं क्वेश्चन में, तो दो ज़ुमरे इसमें सही है, दो गलत है। हमें दो सही ज़ुमरों की क्या करनी है, निशानदेही करनी है। तो आइए देखते हैं। पहला जो ज़ुमरा है, सुबह की उम्मीद, खुदा की सन्नत, आवाज़ कौम, दर्द दिल। और दूसरा जो है रामायण का एक सीन, खाक हिंद, हुब्बे वतन, जलवा सुबह, जलवे सुबह है। एंड ऑप्शन नंबर सी जो है सुबह वतन है, जलवे सुबह है, अगले लोग, आवाज़ कौम। ऑप्शन नंबर डी जो है खाक हिंद, आसार सलफ, जलवे दरबार दहली एंड फरियाद कौम। तो इनमें से हमें देखना है कौन से दो ज़ुमरे सही है और कौन से दो गलत है। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे जो पहला ज़ुमरा, जो पहला ज़ुमरा है वो गलत है, ठीक है। जो पहला ज़ुमरा है वो क्या है, गलत है। और दूसरे की बात करेंगे तो दूसरा क्या है, दूसरा बिल्कुल सही है। इसमें आप देख सकते हैं रामायण का एक सीन, खा खाके हिंद है, हुब्बे कौमी है, जलव सुबह है, ये सारी नज़में जो है चकबस्त की नज़में हैं। तो इसके बाद जो ऑप्शन नंबर सी सुबह वतन है, जलवे सुबह है, अगले लोग, आवाज़ कौम, ये भी चकबस्त के सारे क्या है, तसनीफ़ात है। इसके बाद जो ऑप्शन नंबर डी है ये क्या है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो इसका मतलब जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी एंड सी, यानी कि बी एंड सी किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन में बी एंड सी है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बृज नारायण चकबस्त ने महानामा सुबह उम्मीद कब जारी किया था? तो आपको बताना ही महानामा जो है बृज नारायण चकबस्त ने कब जारी किया था। ऑप्शन नंबर ए 1916, ऑप्शन नंबर बी 1918, ऑप्शन नंबर सी 1818, ऑप्शन नंबर डी 1918, ठीक है 28। तो अगर हम देखेंगे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी कि बृज नारायण चकबस्त ने इस महानामे को 1918 में जारी किया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज़ैल में कुछ बयानात दिए गए हैं, इन्हें गौर से पढ़िए और सही बयानात को निशानज़द कीजिए। तो इसमें अगर हम देखेंगे ऑप्शन नंबर ए, चकबस्त एक वतनी शायर थे, चकबस्त एक क्या थे, वतनी शायर थे। दूसरा जो है चकबस्त एक मज़ाहिया शायर थे। तीसरा चकबस्त रस्मी पर्दा के ख़िलाफ़ और तालीम नुस्वा के तायीद करने वाले थे। चौथा चकबस्त हाली और मुकदमा शायर व शायरी के ज़बरदस्त मदाह थे। और इसके बाद जो पांचवा है चकबस्त अनी से हद दर्जा मुतासर थे और चकबस्त की शनाख्त शख्सी मरसिया निगार के तौर पर भी है। तो आपको यहाँ पर देखना है कौन से ज़ुमरे सही हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो देखेंगे तो क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तो अगर हम देखेंगे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है मेरे ख्याल से, तो अगर हम देखेंगे चकबस्त जो है एक वतनी शायर है, बिल्कुल सही है। चकबस्त एक वतनी शायर है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जिसमें भी आएगा, ठीक है, वो सही है। ऑप्शन नंबर ए जहाँ पर है उस ज़ुमरे को हम देख सकते हैं पहले, तो दूसरे में बिल्कुल नहीं है, ए जो है दूसरे में बिल्कुल नहीं है। तो इसके बाद जो दूसरा ज़ुमरा है, चकबस्त एक मज़ाहिया शायर थे, यानी कि बी बिल्कुल गलत है। बी क्या है? बिल्कुल गलत है। तो इस तरह अगर हम देखेंगे इस क्वेश्चन का right answer option number A, यानी कि अगर हम देखेंगे चकबस्त एक वतनी शायर थे, इसके अलावा चकबस्त रस्मी पर्दा के मुखालिफ और तालीम नुस्वा की तायद करने वाले थे, और इसके अलावा चकबस्त जो है अन्नी से हद दर्जा मुतासर थे और चकबस्त की निशानदेही शख्सी मरसिया निगार के तौर पर की जाती है। तो ये जो है अगर हम देखेंगे ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इसको देखते हैं। ज़ैल में से कौन सा ज़ुमरा मुसद्दस की हैयत में है? आप सभी लोग जानते हैं मुसद्दस में कितने मिसरे होते हैं, तो छः मिसरे होते हैं। आपको यहाँ बताना है कि मुसद्दस की हैयत में जो है आपको ज़ुमरा पहचानना है कौन सा है। तो ऑप्शन नंबर ए रामायण का एक सीन, खाके हिंद, ऑप्शन नंबर बी मुफलिसी बंजारा नामा, ऑप्शन नंबर सी लेनिन शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, ऑप्शन नंबर फोर सुबह उम्मीद निशात उम्मीद। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, यानी कि रामायण का एक सीन और खाके हिंद जो है किस हैयत में है? मुसद्दस की हैयत में। और आप सभी जानते हैं ये नज़ीर अकबर आबादी की नज़में हैं, ये जो है मुखम्मस की हैयत में है। तो आगे बढ़ते हैं। ज़ैल में चंद नज़म गो शरा और उनके नाम, उनके उसातिज़ा के नाम दर्ज है। शागिर्द के एतबार से उसातिज़ा को पहचान कर जोड़िए। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पर हमें देखना है इनके उसातिज़ा के एतबार से यहाँ पर इस क्वेश्चन को हमें हल करना है। तो अगर हम देखेंगे नज़ीर अकबर आबादी के जो उस्ताद थे वो कौन थे, तो इसको क्वेश्चन को हम देखेंगे यहाँ पर, इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर हल करेंगे, क्योंकि अगर हम देखेंगे नज़ीर अकबर आबादी के जो उस्ताद थे वो थे शायरी में किसी की उस्ताद जो है इन्होंने जो है नहीं जो है उनका कोई उस्ताद नहीं बना था शायरी में, इनका कोई बिल्कुल भी नहीं उस्ताद था। इसके बाद इस्माइल मेरठी की बात करेंगे। इस्माइल मेरठी के कौन थे? इस्माइल मेरठी को हम पढ़ चुके थे, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था इनके जो उस्ताद है वो गालिब है। अकबर इलाहाबादी की बात करेंगे तो अकबर इलाहाबादी के है वहीद जो है वहीद इलाहाबादी इनके उस्ताद रहे हैं। और चकबस्त की बात करेंगे तो चकबस्त की बात करेंगे, चकबस्त के जो उस्ताद रहे हैं मरहमत दौला हकीम अफजल दौला अफजल इनके उस्ताद रहे हैं। और इकबाल की बात करेंगे, इकबाल के कौन थे? अरशद गरगानवी और दाग जो है इकबाल के क्या थे? उस्ताद थे। तो इस तरह अगर हम इस क्वेश्चन को देखेंगे क्या राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं।
अगर चकबस्त की नज़म को अनीस के किसी मरसी में शामिल कर दे तो कोई नहीं कह सकता कि अनीस के सिवा किसी और का कलाम है। ये कौल किसका है? तो option number A Alam Surur, option number B Khalil Rahman Azmi, option number C Majrooh Sultanpuri, option number D Niaz Fatehpuri. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, यानी कि ये कौल जो है नियाज फतेहपुरी का कौल है। Option number D right answer हो जाएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए खाके हिंद तेरी अज़मत में क्या गुमा है, ए खाके हिंद तेरी अज़मत में क्या गुमान है, दरियाए फैज़ कुदरत तेरे लिए रवां है। ये शायर जो है कि शायर का है। Option number A Iqbal, option number B Ismail Merathi, option number C Chakbast, option number जो है डी है अकबर इलाहाबादी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये जो है ये शायर बृज नारायण चकबस्त का है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, तारीख़ वफ़ात के एतबार से सही तरतीब की निशानदेही करनी है। तो तारीख़ वफ़ात के एतबार से हम इस क्वेश्चन को हल करना है। Option number A Chakbast, option number B Hali, option number C Iqbal, option number D Akbar Allahabadi. तो आपको बताना है सबसे पहले किसकी वफ़ात हुई है। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले हाली पैदा हुए हैं, सबसे पहले हाली पैदा हुए हैं, उसके बाद अकबर इलाहाबादी पैदा हुए हैं, उसके बाद चकबस्त पैदा हुए हैं और लास्ट में अगर हम बात करेंगे इकबाल पैदा हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री जो है इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, यानी कि सी जो है लास्ट में आया था, यानी कि इकबाल लास्ट में पैदा हुए हैं इन सब में से। तो इसमें का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बृज नारायण चकबस्त की जाई पैदाइश आपको बतानी है। इनकी जो पैदाइश हुई है किस शहर में हुई है? Option number A Lahore, option number B Faizabad, option number C Lucknow, option number D Delhi. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चकबस्त जो है फैज़ आबाद में पैदा हुए हैं। तो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है चकबस्त ने अपने मजमूए कलाम को किस नाम से इंतसाब किया है? तो option number A Ganga Prasad Verma, option number B Iqbal Narayan, option number C Tej Narayan Chakbast, option number D Bishan Narayan. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर बिशन नारायण के नाम जो है इन्होंने अपने मजमूए कलाम को इंतसाब किया है। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो आज का हमारा जो आखिरी क्वेश्चन है इस सेशन का, चकबस्त की जाय पैदा चकबस्त की पैदाइश कब हुई आपको बताना है। चकबस्त जो है कब पैदा हुए हैं? Option number A 1892, option number B 1982, option number three जो है 1882, ऑप्शन नंबर फोर 1872। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हम पढ़ चुके हैं इसको प्रीवियस क्लास में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, यानी कि 1882 में जो है चकबस्त की पैदाइश हुई है।